दस हजार की मदद करने वाले मंत्री का एहसान कभी नहीं भूलेगा मुसलमान। Nitish kumar के मंत्री का मुसलमानों पर सबसे बड़ा एहसान, मौत की कीमत लगाई दस हजार रुपए। Nitish kumar के एक मंत्री, एक विधायक, एक एमएलसी ने आपस में किया चंदा, फिर जमा हुआ मात्र दस हजार। सत्ता में न रहने वाले पप्पू यादव और असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम ने दी पचास पचास हजार रुपए की आर्थिक मदद। किसी व्यक्ति के मौत की कीमत और आंसू पोंछने की कीमत सिर्फ दस हजार हो सकती है, और ये दस हजार दे कौन रहा है, जिसमें एक मंत्री है, एक एमएलसी है और एक विधायक है। ये तीनों लोग सत्ता पक्ष के लोग हैं और एक आदमी के मौत की कीमत दस हजार रुपये लगाई जा रही है। ये कितने शर्म की बात है कि किसी राज्य का अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री किसी के घर पहुंचता है और वो कहता है ये बात कि हड़कंप के दौरान हाफिज साद की मौत हो गई। दरअसल कहानी क्या है, पूरी बात हम आपको बता रहे हैं कि इकतीस जुलाई को हरियाणा के नूह में हिंसा भड़की और वो हिंसा गुड़गांव की तरफ आ गई, जहां मस्जिद में सोए हुए नायब इमाम हाफिज साद की हत्या कर दी गई और वो Bihar के सीतामढ़ी जिला के रहने वाले थे। रूनी सैदपुर विधानसभा पड़ता है, वहां के विधायक पंकज मिश्रा, जनता दल यूनाइटेड के एमएलसी डॉक्टर खालिद अनवर और Nitish कैबिनेट में मंत्री अल्पसंख्यक कल्याण जमा खान उनके घर पहुंचते हैं। पहुंचने के बाद परिवार के लोगों का आंसू पोंछते हैं और इन तीन लोगों ने मिला करके दस हजार रुपए की भारी भड़कम रकम जो है मदद कर दी। अब आप सोचिए कि एक मंत्री के लिए कितनी बड़ी बात हो सकती है कि वो अपने जेब से, और जेब से नहीं भी तो तीन नेता मिला करके दस हजार रुपए की आर्थिक मदद कर रहा है। ये इतिहास में जुड़ने वाला काम किया मंत्री महोदय ने। चर्चाएं बहुत हुई, लोगों ने कहा कि मंत्री ने तो उस घर परिवार की सारी मुश्किलों को खत्म और कम कर दिया। अब बताइए कि मंत्री महोदय इतना पूरा Bihar में घूमते हैं, अल्पसंख्यक के मामलों को वो देखते हैं, उनके विभाग में क्या मामला है वो तो अलग है, लेकिन आप देखिए कि एक मंत्री जिसका पूरे दिन का खर्च दस हजार रुपये है, वो एक परिवार की मौत में मातम में शामिल होने के लिए जाता है और तीन नेता जो सत्ता पक्ष के हैं यानी Nitish kumar की पार्टी के हैं, वो मात्र दस हजार रुपया ऐसे परिवार को देते हैं। इसको लेकर के Social Media पर बड़ी म-, खींचतान हुई, लोगों ने बहुत अलग-अलग तरह से कमेंट किया कि एक मंत्री की हैसियत सिर्फ दस हजार रुपये हो सकती है, जबकि ट्रेन में जिस कांस्टेबल ने मुसलमानों पर गोली चलाई जिसमें चार लोगों की मौत हो गई थी, उस मौत के मामले में जब असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी के नेताओं ने सरकार से मांग किया तो उन्हें सरकारी सहायता दी गई, कई लाख रुपए दिए गए, सरकारी फ्लैट दिया गया। और यहाँ पर अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री अपने ही प्रभार के जिले में जाते हैं और अपने ही समाज के लोगों की दस हजार की आर्थिक मदद करते हैं। इसको लेकर के लोग तरह तरह का मजाक बना रहे हैं, किरकिरी कर रहे हैं कि एक मंत्री और मंत्री के साथ साथ दो, एक एमएलसी, एक विधायक और तीन आदमी मिल करके दस हजार रुपए की मदद कर रहा है। ये एक तरह से समझिए कि उस परिवार का पूरा दुख और दर्द जो है वो बांट लिया। जबकि उन्हीं परिवार के लोगों से मिलने के लिए पप्पू यादव जाते हैं, पचास हजार रुपए की मदद पप्पू यादव ने की। उसके अलावा असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी के जो नेता हैं राज्य के, जिसमें आदिल हसन आजाद है, इंजीनियर आफ्ताब है और कई लोग हैं जो उनके घर जाते हैं और वो भी पचास हजार रुपए की मदद करते हैं। अब बताइए कि जो लोग सत्ता में नहीं है वो पचास पचास हजार रुपए की आर्थिक मदद करता है उस परिवार का, और जिस विभाग का मंत्री हो अल्पसंख्यक कल्याण जमा खान, और उसके अलावा वो दो और तीन लोग, यानी तीन मंत्री तीन तीन हजार रुपया मिला करके तीन, तीन नेता, सॉरी मंत्री तो उसमें एक ही थे, तीन नेता जो Nitish kumar की पार्टी के हैं वो दस हजार रुपए की आर्थिक मदद करते हैं। और उसके अलावा मंत्री महोदय ने जो Facebook पर लिखा वो और भी मतलब समझिए कि जो पीड़ित है उसके परिवार का जो दुख है, दर्द है, उसको और कहां से कहां पहुंचा देगा वो अंदाजा लगाइए। मंत्री महोदय 6 अगस्त को मिलते हैं और लिखते हैं कि गुड़गांव हरियाणा में हड़कंप के दौरान, आप देखिए कि हड़कंप ऐसा मचा कि हड़कंप में एक व्यक्ति की मौत हो जाती है। हड़कंप के दौरान कुछ दिन पहले जिला सीतामढ़ी प्रखंड रूनी सैदपुर ग्राम मनियाडीह पंडौल निवासी मोहम्मद मुश्ताक जी के बेटे हाफिज साद 22 वर्ष जिनकी उम्र थी, कुछ असामाजिक तत्वों ने हत्या कर दी थी। अल्लाह आपके परिवार के लोगों को सब्र दे। मैं सभी पीड़ित परिवार के साथ खड़ा हूं एवं हरियाणा सरकार से बात करके सभी दोषियों को सजा दिलाने के हर संभव प्रयास में लगा हूं। किसी भी हत्यारे को बख्शा नहीं जाएगा। उसके अलावा कुछ चैनल ने खबर चलाई कि अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री जमा खान वहां पहुंचे हैं। उसमें से मिल्लत टाइम्स है जो माइनॉरिटी के अल्पसंख्यक के मसाइल को लेकर के हर तरह की खबरें दिखाता है। मिल्लत टाइम्स ने लिखा कि Bihar सरकार में माइनॉरिटी विभाग के मंत्री जमा खान, एमएलसी डॉक्टर खालिद अनवर, स्थानीय विधायक पंकज मिश्रा ने हरियाणा के गुड़गांव में भीड़ द्वारा शहीद किए गए मस्जिद के इमाम हाफिज साद के घर पहुंचकर उनके पिता और भाइयों से मुलाकात की। तीनों ने मिलकर दस हजार की मदद की। एक मिनट का समय देकर फोटो खिंचवाया और रवाना हो गए। उनके साथ Bihar के सामाजिक कारकुन और पत्रकार शहनवाज बदर काजमी भी उस तस्वीर में देखे जा सकते हैं। उसके अलावा Social Media पे लिखा गया कि यह बहुत ही घटिया हरकत है कि इन लोगों ने ये मातम पुरसी करके गम शुदा परिवार के आंसू पोंछने गए थे, हाफिज साहब की मौत का मजाक बनाने गए थे, एक मंत्री, एक एमएलसी, एक विधायक की तरफ से कुल मिलाकर के दस हजार रुपए की भारी भरकम मदद की गई। इस एहसान के नीचे न सिर्फ हाफिज साद का परिवार बल्कि पूरा मुस्लिम समाज दब गया है। हम चाह कर के भी इस एहसान का बदला नहीं चुका सकते। ये मंत्री महोदय ने जब दस हजार की मदद की, उनके जो काफिले में लोग थे उन लोगों ने दस हजार की मदद की। उसके बाद जो माइनॉरिटी समाज, अल्पसंख्यक समाज के नेता हैं, चाहे वो कांग्रेस में हो, आरजेडी में है, वो जेडीयू में है, उनको उन इलाके के लोग फोन करके उनकी थू-थू कर रहे हैं, उनका मजाक बना रहे हैं कि एक मंत्री की इतनी हैसियत नहीं कि दस हजार रुपया से ज्यादा कुछ पैसा दे सके। वो Bihar सरकार से आपदा वाले मामले में लेकर के चार लाख रुपया तो कम से कम दिला ही सकता है। लेकिन एक मंत्री और उनके साथ जो दो, एक विधायक और एमएलसी थे, उन लोगों ने दस हजार रुपए की मदद की है। समझिए ये मुसलमानों पर कितना बड़ा एहसान किया मंत्री महोदय ने कि जिस मंत्री का खर्च एक दिन का दस हजार हो, उसने अपना एक खर्च काट करके एक दिन का एक मुसलमान के मौत की कीमत दस हजार रुपये लगाई और दस हजार रुपया दे करके एहसान कर दिया। उस परिवार का, हाफिज साद की जो रूह है उनको भी सुकून मिले होगी, उनके परिवार के लोगों की जो आर्थिक मदद है वो मंत्री महोदय के एहसान की वजह से काफ़ी ज़्यादा दिनों तक चलेगी।